पिछले कई महीनों से पूरा मिडलीस संधर्ष और तनाव के माहौल से जूज रहा है जहां एक और इसराइल और हमास में तीखी जंग जारी है तो वहीं इरान समर्थित प्रॉक्सी गुड इसराइल पर हमलावर है इन सब के बीच खबर है कि कैस्पियन सी में इरान और रूस साथ साथ आये हैं इससे मिडलीस में हलचल तेज हो गई है तो वहीं इसराइल और अमेरिका ने भी अपनी भोहें टेड़ी कर ली है तरसल इरान के पूर राश्पती इप्राहिम राइसी के नक्षे कदम पर चलते हुए नए राश्पती ने इरान के रणनीतिक गठवंदन को मजबूत करने में लगे हैं इरान के नए राश्पती ने अपनी विदेश नीती में सपष्ट संदेश दिया है कि वो पुराने सहयोगियों रूस और चीन के साथ मजबूती से आगे बढ़ते रहेंगे इरान के मुश्किन दोर में रूस और इरान ही उसके मददकार रहे हैं नियोज अजनसी टास्क की माने तो इरान और रूस की नौसेना ने 22 जुलाई 2024 को कैस्पियन सी में जॉइंट मेरिटाइम सीक्योरिटी एक्सरसाइज शुरू की है इरान के सैने प्रवक्ता ने बताया कि युद्ध भ्यास में नौसेनिक जहाज और नौसेनिक विमान दोनों शामिल होंगे इसके अलावा गाइड़ेट मिसाइल विद्वनसक, दराफश, सेफर और पाइककर, 2AB212 हेलिकॉप्टर और इस्लामिक रेविलूशनिक गार्ड कॉप्स की नौसेना से जहाज शाहिद बसीर भी इसका हिस्सा होंगे रूसी जहाज SP-45 ने ये दभ्य अभ्यास में भाग लेने के लिए इरान के सी एरिया में एंट्री की है अभ्यास का पहला चरण 22 जुलाइक को हुआ जब इरान और रूस की नौसेनाओं ने एक कमर्शल जहाज में लगी आग को बुझाया चालक दल को बचाने का अभ्यास किया बताया गया कि कैस्पिन सी पॉर्डर से लगे राज्यों की नौसेनाओं के प्रतिनी थी इस अभ्यास में प्रवेक्षक की भूमी कमे रहे बीते मई महिने में इरान के रक्षा मंत्री ब्रिगेडियर जनरल महमद रजा ने मौस्को और बीजिंग के साथ सैन ने और रक्षा सहयोग बढ़ाने पर चर योग भी जारी रखा है जो लाल सागर में अमेरिका और बिटेन की नौसेनाओं के साथ लड़ाई में लगे हुए हैं माना जा रहा है कि नौसेना योद्ध भ्यास के जरिये एरान और रूस अपनी नौसेना ताकत को और धार देने की कवायत में जुट गए हैं जिसका इस्तेमाल इरान यमन के हूती वी द्रोहियों के जरिये इसराइल और अमेरिका के खिलाफ कर सकता है रूस और इरान के इस जॉइंट ऑपरेशन से इसराइल और अमेरिका की चिंता भी बढ़ गई है लाल सागर से लेकर अदन की खाड़ी और हिंद महासागर से भूमत्य सागर तक जिस तरह हूती वी द्रोहियों ने अपना खौफ पर पाया हुआ है उससे इंटरनेशनल शिपिंग बिजनेस खासा प्रभावित हुआ है उस बीच रूसी विदेश मंत्राले के हवाले से यूज अजनसी टास ने बताया कि रूस और इरान ने एक व्यापक सहयोग समझोते की तैयारी भी पूरी कर ली है